आप सभी को सावन महा और महा शेवरात्री की बहुत सारी शुपकम ने भगवान शिव पर कुछ चीजों को चड़ाना हमेशा वर्जित होता है कौसी वो चीज़े होते हैं आईए जानते हैं सबसे पहले तो भगवान को हल्दी नहीं चड़ाय जाती यानि भगवान शिव पर हल्दी अर्पित कभी नहीं करने चाहिए के अलावा भगवान शिव को या किसी भी देवी देवता को टूटे हुए अक्षत यानि कि टूटे हुए चावल अर्पित नहीं करने चाहिए इसके अलावा तीसरी चीज़ों जाती है बगवान शिव जी को तुनसी दल्यानी के तुनसी के पत्ते अर्पित नहीं करने चाहिए और चौती चीज़ों जाती है केत्वी कफूल ये भी बगवान शिव पर कभी भी नहीं अर्पित किया जाता इस सब चीजों के अलावा भगवान शिव को सबसे ज़्यादा प्रिये क्या है ये भी जान देजे सबसे पहले जीजे उनको भांग, धतूरा, बिलपपत्र इनको बहुत पसंद है एक बात खास्तोर पी याद रखेगा, लाल रंग के फूल भी कभी अर्पित नहीं किये जाते गुलाब के अलावा और कोई फूल आप इनको अर्पित नहीं कर सकते ये भी आपको याद रखने चाहिए और भगवान शिव को अगर आप कनेर का फूल चड़ाते हैं बहुत प्रीय है भगवान शिव को धतूरे का फूल चड़ाते हैं बहुत प्रीय है अन्य था भगवान महादेव तो बिलबपत्र पर भी हमेशा आपसे खुश हो जाते हैं आपकी भाव आपकी मन की सच्चाई उन भक्ती में निप्ट होनी चे यानि इन्वाल्व होनी चे तो महादेव दुन्यावी सीज से अंत्रिक्त नहीं होते भगवान महादेव आपकी आंत्रिक शक्ति और मन की भावना से प्रसन्न होते हैं तो आप पर हमेशा कृपाय बानी ओम नमाह शिवाएं